फौर्ट पोएम हैं जिसका नाम है स्ट्राबेरी स्ट्राबेरी हाँ आपके भी मुझा को पानी आया होगा थीक है स्ट्राबेरी इतना जबर्दस्त फल है कि उसकी मिटास उसका मिटापन जो होई बहुत ही अच्छा होता है और एक बार जो खाता है वह बार बार खाने की चाव रखता है अब पोएम की पहले लाइन देखो स्ट्राबेरीज द्याट इन गार्डन ग्रो आर प्लंप एन जूसी फाइन याने इसका मतलब होता है स्ट्राबेरी जो की बगीचे में उगती है मस्त गोल मटोल और रसदार होती है खाने में बहुती मजा आती है मस्त लगती है नेक्स्ट लाइन्स देखो बट स्विटर फारेज वाइज में नो स्प्रिंग फ्राम द उड्लाण वाइन याने लेकिन बुद्धिमान वेक्ती जितना जानते है उतनी ही मिठी जैसे वसंत रतू में अंगूर की बेल जैसी टेस्ट उसकी होती है वैसी टेस्ट उनकी पाए जाती है नो नीट फर बावल और सिल्वर स्पूर शुगर और स्पाइस और क्रीम याने इसे खाते वक्त ना बावल ना चम्मच ना चीनी ना मसाला ना क्रीम किसी की जरुरत नहीं होती क्योंकि इसकी जो टेस्ट होती है एक अनो की टेस्ट होती है अधर मटेरियल्स वहाँ आड नहीं करने बड़ते हैं ऐसी स्ट्राबेरी होती है लास्ट सेकंड लाइन Has the wild berry plucked in June beside the trickling stream या नहीं इसका मतलब है जंगली बेर जो होते है न वह जून मंत में निकलते हैं और वह चलकते हुए प्रवाव के बगल से हमें जंगली बेर दूर से दिकाए देते हैं और इस तरह का जो सीन होता है दुर्श्य होता है वह मन को आकरशित कर देता है मन को उसके तरब जाने पे मजबूर कर देता है तो डबल से देखो Has the wild berry plucked in June beside the trickling stream यने जंगली बेर जून में निकलते हैं और चलकती हुए प्रवा के बगल से हमें जंगली बेर दिखते हैं पोयम फिर से देखो Strawberries Strawberries that in garden grow are plump and juicy fine But sweeter for as wise men know spring from the woodland wine No need for bowl or silver spoon Sugar or spice or cream Has the wild berry plucked in June beside the trickling stream तो इस तरह यह बहुती short और बहुती सुन्दर पयम जिसका नाम है Strawberries Strawberries that in garden grow are plump and juicy fine याने strawberry जो की बगीचों में उखती हैं गोल, मटोल और रस्दार दिखाई देती हैं मन को वह attract कर देती हैं But sweeter for as wise men know spring from the woodland wine याने जो बुद्धिमान विक्ती जितना जानते हैं उतनी ही मिठी उसकी टेस्ट होती है जैसे कि वसंत रुतु में अंगुर की बेल जिस तरह अंगुर के बेल का टेस्ट होता है ना उस तरह उसका टेस्ट होता है Then, second stanza, no need for bowl or silver spoon, sugar or spice or cream, याने इसे खाते वक्त, ना bowl, ना चम्माच, ना चीनी, ना मसाला, ना क्रीम, किसी की जरुरत नहीं होती, कोई भी वहाँ पर extra materials वहाँ पर आड नहीं करने पड़ते हाज the wild berry plucked in June, beside the trickling stream, याने अपने क्या जंगली बेर देखे हैं, वह जंगली बेर होते हैं, वह जून मन्त में निकलते हैं, और वह छलकते हुए प्रहवा के बगल से हमें जंगली बेर दिखाई देते हैं, तो वह जो सीन होता है ना, वह सीन बहुती अच्छा होता है, तो इ झाल